स्वागत है आप सभी का नए वीडियो लेक्चर में। Rajasthan circle का mts का 2021 का क्वेश्चन पेपर करेंगे। डिपार्टमेंट और जीके के सभी क्वेश्चंस को करेंगे। मैथ और जीके के लिए एक्स्ट्रा आप करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। रेगुलर क्लासेस में भी अगर आप जुड़ना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए नंबर पे मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का, एवरी लेटर, पैकेट और parcel has to be stamped with the date stamp of at least. प्रत्येक पत्र, पैकेट या पार्सल पर कम से कम कितने डाकघरों की तारीख मोहर लगी होनी चाहिए? इतनी बार ये क्वेश्चन आ चुका है कि पूछो मत। आप आंसर आपको अच्छे से आता होना चाहिए। Two post offices, night post offices, sorting post offices या फिर मेल पोस्ट ऑफिसेज। तो एवरी लेटर, पैकेट और पार्सल के ऊपर कम से कम दो डाकघरों की तारीख मोहर होनी चाहिए। और ये दो डाकघर आपके कौन कौन से हो जाएंगे? एक आपका ऑफिस ऑफ पोस्टिंग, दूसरा हो जाएगा आपका office of destination. The public are advised not to use sealing bags for sealing outside. जनता को सलाह दी जाती है कि वे सीलिंग बैग्स का उपयोग किसको बाहर से सील करने के लिए ना करें। Registered letter, speed post letter, registered parcel या फिर अनरजिस्टर्ड लेटर्स एंड पैकेट्स। सो यहाँ पे क्या जाएगा, क्या बोला गया है कि जनता को सलाह दी जाती है कि वे सीलिंग बैग्स का प्रयोग किसको बाहर से सील करने के लिए ना करें। तो अपंजीकृत पत्र और पैकेट को बाहर से सील करने के लिए ना करें, तो ये उनको सलाह दी जाती है। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी आ जाएगा। In the case of articles addressed to foreign countries, the address should be written in. विदेशों को संबोधित लेखों के मामले में पता कैसे लिखा जाना चाहिए? कोई भी आर्टिकल है, अगर आपने फॉरेन कंट्री के लिए उसको भेजना है तो उसके ऊपर जो एड्रेस लिखा जाएगा वो कौन सी लैंग्वेज में, रोमन लेटर्स और अरबिक फिगर्स में, रोमन अक्षर और अरबी अंकों में लिखा जाएगा। यहाँ पे सही आंसर क्या जाएगा आपके पास, सी आ जाएगा। The President, Prime Minister and other ministers of Government of India and certain high government officers allowed the facility of delivery of their mails to them whenever they may happen. राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, भारत सरकार के अन्य मंत्री और कुछ उच्च सरकारी अधिकारियों को उनकी मेल उनको वहीं पर दी जाती है जहां पे वो जाते हैं। इस वाली सुविधा में क्या होता है, स्पेशल बैग्स का यूज़ किया जाता है और जब भी वे क्या होता है भारत के भीतर कहीं पर भी दौरे पर जाते हैं, ठीक है, to be on tour within India, कि जब वे भारत में कहीं पर भी दौरे पर जाएंगे तो उनको उनके लेख वहीं पर पहुंचाए जाएंगे, वहीं पर वितरित किए जाएंगे। और ये सुविधा किसको दी जाती है, राष्ट्रपति, prime minister, other ministers of government, सरकार के दूसरे मंत्री और कुछ सरकारी उच्च अधिकारियों को ये वाली फैसिलिटी दी जाती है। कौन से बैग के जरिए, स्पेशल बैग्स के जरिए इनका वितरण किया जाता है। If the lock and key are not surrendered by the renter of postmaster within how many days of the expiry of period of rent or the renting of the box is not renewed within the aforesaid period, the deposit will be forfeited. यदि किराए की अवधि समाप्त होने के कितने दिनों के भीतर किराएदार द्वारा ताला और चाबी पोस्ट मास्टर को नहीं सौंपी जाती है या उक्त अवधि के भीतर बॉक्स के किराए का नवीकरण नहीं किया जाता है तो जमा राशि कब जब्त कर ली जाएगी? तो सही आंसर क्या जाएगा भाई, पंद्रह दिन के भीतर अगर किराएदार ताला और चाबी पोस्ट मास्टर को नहीं सौंपता है, ठीक है, किराए की अवधि समाप्त हो चुकी है, समाप्त होने के पंद्रह दिन के भीतर अगर वो पोस्ट मास्टर को ताला और चाबी नहीं सौंपता है या फिर उसके किराए की नवीकरण नहीं करवाता है तो ऐसी स्थिति में जो उसने डिपॉजिट किया होगा उसको क्या कर लिया जाता है, जब्त कर लिया जाता है। Office files containing notes and other orders or draft letters and fair copies exchanged between government officers and his office may be sent by post as letters, packets or parcels at option of the सरकारी अधिकारी और उनके कार्यालयों के बीच आदान प्रदान किए गए नोट और आदेश या ड्राफ्ट पत्र, निष्पक्ष या फेयर कॉपीज जो होती हैं उनकी फाइलें, कार्यालय फाइलें जो होती हैं उनको डाक द्वारा पत्र, पैकेट या पार्सल के रूप में भेजा जा सकता है। क्या बोला गया कि जो ऑफिस फाइल्स होंगी जिनमें क्या हो सकते हैं, आपके ऑर्डर्स हो सकते हैं, नोट्स हो सकते हैं, ड्राफ्ट लेटर्स या फेयर कॉपीज हो सकती हैं, जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स और उनके कार्यालय के बीच में आदान प्रदान हो रहे हैं। अब यहाँ पे ये मान लीजिए गवर्नमेंट ऑफिसर है और यहाँ पे क्या है उनका कार्यालय, तो इन दोनों के बीच में जो भी ऑफिस फाइल्स एक्सचेंज होंगी जिनमें आपकी ये वाली चीज़ें रहेंगी, ऑर्डर हैं, ड्राफ्ट लेटर्स हैं, फेयर कॉपीज़ हैं, तो इनमें क्या किया जाता है, इनको आप लेटर्स के रूप में भी भेज सकते हैं, पैकेट्स के रूप में भी और पार्सल के रूप में भी भेजे जा सकते हैं। लेकिन कैसे भेजे जाएंगे इस चीज़ के ऊपर, ये चीज़ किसके ऊपर निर्धारित करेगी, किसके ऊपर ये रहेगी, सेंडर के ऊपर। जो प्रेषक होगा उसकी इच्छा के अनुसार इनको लेटर्स, पैकेट्स या पार्सल्स के रूप में भेजा जा सकता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, which among of the following is incorrect with respect to official postal articles. आधिकारिक डाक लेख के संबंध में निम्न में से कौन सा गलत है? फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास official postal articles whether the postage is prepaid और नॉट. जितने भी आधिकारिक डाक लेख हैं चाहे वो प्रीपेड हैं या नहीं है, must bear the superscription. Superscription क्या होती है, ऊपरी लेख। On Indian government service when posted by government officials authorised to use service postage stamps. सेवा डाक टिकटों का उपयोग करने के लिए अधिकृत जितने भी सरकारी अधिकारी होंगे उनके द्वारा जब भी आपके आधिकारिक डाक लेख को पोस्ट किया जाएगा, चाहे वो प्रीपेड है या नहीं है, इस चीज़ का कोई मतलब नहीं है, उनके ऊपर सुपरस्क्रिप्शन लिखी जाएगी। और कौन सी superscription, on India government service, ये वाली सुपरस्क्रिप्शन लिखी जाएगी। बिल्कुल ये पॉइंट सही है आपका। Must bear the superscription on service when posted by all other authorized to use service postage stamp. अब सरकार के उच्च अधिकारियों के अलावा जो अन्य अधिकारी हैं जिनको सर्विस पोस्टेज स्टैम्प यूज करने के लिए अधिकृत किया गया है, जब वे लेख को भेजेंगे तो उनके ऊपर क्या लिखा जाएगा, सुपरस्क्रिप्शन होगी आपकी ऑन सर्विस। तो ये वाला पॉइंट भी सही है।
The superscription must be supported by the signature and official designation. अब ये जो सुपरस्क्रिप्शन लिखी जाएगी इसको सपोर्ट करने के लिए जो अधिकारी है वो अपने साइन करेगा, साथ में अपना ऑफिशियल डेजिग्नेशन लिखेगा। और कहाँ पे लोअर राइट हैंड कॉर्नर, भाई ये गलत हो जाएगा, लोअर लेफ्ट हैंड कॉर्नर में करेगा, तो ये वाला पॉइंट क्या हो गया आपका, गलत हो गया। तो यहाँ पे हमें बोलना क्या है, बताना क्या है, इनकरेक्ट कौन सा है, ऑब्वियसली आपकी इसी ऑप्शन आ जाएगा इसका सही आंसर, क्योंकि ये गलत है, फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट आपके सही है। Which among the following is incorrect with respect to prohibition of transmission by inland post? अंतर्देशीय डाक के प्रसारण के निषेध के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? अब निषेध का क्या अर्थ होता है, आपने कोई भी डाक लेख भेजा है, अब डाक लेख भेजा, भेजा नहीं है, मतलब कि आप कोई डाक लेख भेजना चाहते हैं लेकिन आप उसमें कुछ ऐसा सामान भेज रहे हैं जो डाक के द्वारा नहीं भेजा जा सकता है, तो उसको क्या माना जाएगा, प्रोहिबिट माना जाएगा, निषिद्ध माना जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या बना, अंतर्देशीय डाक के प्रसारण के निषेध के संबंध में निम्न में से कौन सा गलत है। तो ऑप्शन देखते हैं आपके पास क्या बोला गया, anything which is sent in contravention of any enactment for the time being in force prohibited for transmission through inland post. तो यहाँ पे बोला गया कुछ भी ऐसी वस्तु जो कुछ समय के लिए लागू किसी अधिनियम के उल्लंघन में भेजी जाती है उसको निषिद्ध माना जाएगा, बिल्कुल सही पॉइंट है, उसको प्रोहिबिट माना जाएगा। Any explosive, inflammable, dangerous, filthy, noxious और deleterious substance is prohibited from transmission through inland post. किसी भी विस्फोटक, ज्वलनशील, खतरनाक, गंदे, हानिकारक, हानिकारक पदार्थ को अंतर्देशीय डाक के माध्यम से, अ, नहीं आप भेज सकते हैं, उसको भी प्रतिबंधित माना जाएगा। बिल्कुल सही है, कोई भी आप विस्फोट नहीं भेज सकते हैं, ज्वलनशील इन्फ्लेमेबल सब्सटेंस नहीं भेज सकते हैं, खतरनाक चीज़, गंदी चीज़, कोई भी ऐसी आप चीज़ नहीं भेजेंगे। Any sharp instrument not properly protected is prohibited for transmission through inland post. उसके बाद कोई भी नुकीला उपकरण जो अच्छी तरह से संरक्षित नहीं है उसको भी आप डाक के द्वारा नहीं भेज सकते हैं, वो भी प्रोहिबिट माना जाएगा, तो ये पॉइंट भी सही आ जाएगा। गोल्ड कॉइन और बुलियन और both of a value exceeding 1 lakh is prohibited for transmission through inland post, ये गलत, गलत हो जाएगा। 1 लाख रुपए से अधिक मूल्य के सोने के सिक्के या बुलियन या फिर दोनों एक साथ आप भेज रहे हैं तो उनकी जो वैल्यू कितने से 20,000 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे 1 लाख दिया हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, डी आ जाएगा। Transmission of banana is prohibited by means of letter and sample post from any place in Maharashtra, Kerala, Odisha to any place in any other state of India because of the danger to carry the destructive disease known as. अब ये जो केले आप खाते हैं ना भाई, एक दर्जन 60 रुपए की आती है, वो वाले केले की बात यहाँ पे करें तो आप उसको डाक के द्वारा नहीं भेज सकते हैं, वो प्रोहिबिट है। अब यहाँ पे बोला कि महाराष्ट्र, केरल और उड़ीसा के किसी भी स्थान से आप भारत के किसी दूसरे राज्य में इसको पत्र या नमूना पैकेट के माध्यम से नहीं भेज सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसको भेजते हैं तो इसमें जब ये सड़ेगा, ये गलेगा, जो भी होगा, तो एक डिसीज़ होती है, वो कौन सी डिसीज़ है, बंची टॉप मोसिक, ये वाली डिसीज़ को ये पैदा करता है जो बहुत ही विनाशकारी खतरनाक होती है, तो इसलिए इसका ट्रांसमिशन भी क्या निषिद्ध है। तो अब ध्यान रखना भाई, आपसे पूछा जाए कि क्या आप केले ट्रांसमिट करते हैं, आपके रिश्तेदार कई बार मांग लेते हैं ना कि भाई मुझे मिठाई भेज देना, तो उसको केले भेज देना, अब फिर खुद ही वो भुगता फिरेगा, ठीक है। तो इसको नहीं भेज सकते हैं आप, अकेले नहीं भेजे जाएंगे, तो यहाँ पे सी आंसर आ जाएगा। Articles fastened with pins will be returned at once to the if irregularity is detected, detected at office of posting. If detected subsequently they will be returned through the, the pins being first removed. तो यहाँ पे क्या बोला गया, पिन से बंधी वस्तु है। अब पिन जो है ना आपकी, आप नॉर्मली जो पिन बोलते हैं वो क्या होती है, स्टेपलर वाली, लेकिन उसकी बात नहीं यहाँ पे करें। दूसरी एक पिन होती है ना जो सुई जैसी होती है, वो लगाते हैं, तो वो वाली ले, अब पिन का किसी ने यूज़ किया है किसी भी लेख को बंद करने के लिए, तो अगर तो ऑफिस ऑफ पोस्टिंग मतलब जहाँ से लेख को पोस्ट कर रहे हैं उसी कार्यालय में वो वाली चीज़ ध्यान में आ जाती है कि ये इन्होंने पिन का यूज़ किया हुआ है लेख को बंद करने के लिए, तो क्या किया जाएगा भाई, उसी में कार्यालय में इरेगुलरिटी अगर डिटेक्ट हो जाती है तो उसको क्या किया जाएगा, एक बार में ही सेंडर को वापस कर दिया जाएगा, यानी कि लेख जो है ट्रांसमिट नहीं किया जाएगा, एक ही बार में किसको, सेंडर को वापस दे दिया जाएगा कि भाई आपने ये गलती कर रखी है, इसको सुधार लें। अब दूसरी बात क्या आ जाती है, अगर भाई ये रास्ते में हो जाता है तो क्या किया जाएगा, तो ये किया जाएगा कि इसको रिटर्न लेटर ऑफिस, पुनः प्रेषण केंद्र को भेजा जाएगा, लेकिन सबसे पहले क्या किया जाएगा, उन पिन्स को निकाला जाएगा, क्योंकि वो पिन किसी को भी नुकसान पहुंचा सकती है, दूसरे लेखों को नुकसान पहुंचा सकती है, जिन अधिकारियों या जिन भी डाकघर के जो भी कर्मचारी हैं उनके माध्यम से जाएगी उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो उनको पहले निकाला जाएगा, फिर रिटर्न लेटर ऑफिस के माध्यम से प्रेषक को लौटाया जाएगा। तो पहले पर क्या हो गया कि अगर तो ऑफिस ऑफ पोस्टिंग में मिल जाती है तो प्रेषक आ जाएगा, प्रेषक को एक बार में दे दी जाएगी। अगर वो ऑफिस आपकी क्या है ट्रांसमिशन के दौरान प्राप्त होती है तो रिटर्न लेटर ऑफिस के माध्यम से प्रेषक को लौटाई जाएगी। सही आंसर आपके पास टेंथ का क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। Tour programmes of high officers entitled to, उच्च अधिकारियों के दौरे कार्यक्रम किसके लिए अभिप्रेत हैं, ठीक है, उनको कौन से बैग में लेख भेजे जाते हैं, स्पेशल बैग्स में, विशेष थैलों में भेजे जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, which among the following is incorrect, इनमें से कौन सा गलत है। All post offices, mobile post offices are generally closed on Sunday and postal holidays. सभी डाकघर, मोबाइल डाकघर आमतौर पर रविवार और पोस्ट ऑफिस अवकाश वाले दिन बंद रहते हैं। बिल्कुल सही बात है भाई, जितने भी डाकघर हैं आपके mobile post office, mobile post office क्या होते हैं, चल डाकघर। मोबाइल पोस्ट ऑफिस ये मत समझ लेना कि वहाँ पे काम जो है वो फ़ोन के ऊपर करते हैं, ऐसा नहीं है। आपके चल डाकघर जो होते हैं, ठीक है, वो हमने कर रखे हैं, पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन में आते हैं, शुरुआत में ही आते हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, ये भी बंद रहते हैं। No business transacted with public on Sunday and post office holidays, डाकघर अवकाश के दिन और रविवार वाले दिन जनता के साथ कोई लेन देन नहीं किया जाता है। Night post office are closed on Sunday and post office holidays, रात्रिकालीन डाकघर रविवार और पोस्ट ऑफिस अवकाश के दिन भी बंद रहते हैं। डी, इनमें से कोई भी नहीं। तो हमें क्या बताना है, इनमें से गलत कौन सा है, तो कौन सा गलत आ जाएगा, सी आ जाएगा भाई। नाइट पोस्ट ऑफिस जो है ये तो भाई संडे और पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज वाले दिन भी खुले रहते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, बंद रह, बंद रहते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा।
In the case of photographs sent by packet post, the name and address of the sender should always be written on the of the photograph. तो पैकेट पोस्ट के माध्यम से जब भी आप कोई फोटोग्राफ भेजते हैं तो प्रेषक का नाम आमतौर पर तस्वीर पर कहाँ लिखा जाना चाहिए? फ्रंट में, lower left, lower side of right portion, या फिर left side of left portion, या फिर बैक। तो पीछे वाली साइड, जो फोटोग्राफ होगा उसके पीछे वाली साइड लिखेगा, आगे लिखेंगे तो फोटोग्राफ खराब नहीं हो जाएगी, तो उसके बैक साइड में लिखा जाता है किसका नाम। ये ध्यान रखना भाई, सिर्फ प्रेषक का नाम और पता लिखा जाएगा, एक्स्ट्रा कुछ नहीं उसमें लिखना है। अगला क्वेश्चन आपके पास, payment of postage is normally to be effected by means of postage stamps issued by the Indian post office under the authority of. डाक का भुगतान आमतौर पर, तो यहाँ पे हमें बताना है क्या आएगा कि अधिकार के तहत भारतीय डाकघर द्वारा जारी डाक टिकटों के माध्यम से किया जाता है। Government of India, department of post, revenue department या ऑल the above. तो इसमें से आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, किसके अधिकार के तहत? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार के अधिकार के तहत भारतीय डाकघर द्वारा जारी डाक टिकटों के माध्यम से किया जाता है। Loan will be granted on the security of post policy uh, if the policy has been in force for the least years. तो एटलीस्ट कितने साल तक आपकी पॉलिसी चलनी चाहिए अगर आपको लोन चाहिए? तीन सालों तक। और अगर आप इसको पाँच साल से पहले सरेंडर कर देते हैं तो आप इसको, आप में इसको क्या है, बोनस नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, तीन साल के बाद आपको पीएलआई पॉलिसी के ऊपर ऋण मिल जाता है। कौन सी पॉलिसी के ऊपर नहीं मिलता है वो पढ़ लेना एक बार, इंपॉर्टेंट है। Bulk customer is defined as anyone who provides. तो हमें बताना है कि बल्क कस्टमर जो होते हैं वो कौन होता है, worth of speed post business, जो कितने रुपए का स्पीड पोस्ट बिजनेस प्रोवाइड करवाता है इन अ कैलेंडर मंथ, एक कैलेंडर माह में। तो वो यहाँ पे क्या पूछा गया है कि एक कैलेंडर माह में स्पीड पोस्ट बुकिंग ऑफिस में कितने रुपए का स्पीड पोस्ट व्यवसाय प्रदान करने वाले ग्राहक को बल्क कस्टमर या फिर थोक ग्राहक कहा जाता है। दस हज़ार रुपये का। कंफ्यूज मत होना भाई, इसी में आपका एक और आता है पचास हज़ार रुपये बुक नो पे लेटर वाली फैसिलिटी में जब इन लेखों को भेजा जाता है, ठीक है, आपके बल्क कस्टमर तो वो हो जाएंगे ना, दस हज़ार रुपये का स्पीड पोस्ट व्यवसाय प्रदान कर रहे हैं। तो इसमें एक आता है जब डिस्काउंट की बात आएगी, डिस्काउंट अगर पूछा जाए ना कि कब मिलेगा, तो जब पचास हज़ार रुपये से अधिक की ट्रांजैक्शंस वो करेगा तब वो डिस्काउंट के लिए पात्र होगा, तो ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपके पास, head of first class head of post head office under the control and supervision of senior time scale officer is called as. वरिष्ठ समयमान अधिकारी के पर्यवेक्षण के तहत प्रथम श्रेणी के प्रधान कार्यालयों को प्रमुख, कार्यालयों के प्रमुख को क्या कहा जाता है? चीफ पोस्ट मास्टर कहा जाता है। कौन सा सही आंसर आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा। Which among the following is incorrect with respect of a branch post office. शाखा डाकघर के संबंध में निम्न में से कौन सा गलत है? A branch office is a post office of higher status than a sub office. ये क्या बोल रहा है? एक शाखा कार्यालय एक उप कार्यालय की तुलना में उच्च स्थिति का डाकघर होता है। भाई नहीं, तीन प्रकार के डाकघर होते हैं। हेड ऑफिस सबसे उचले स्तर का, उसके बाद छोटा मंझला भाई आपका सब ऑफिस, और सबसे छोटा भाई कौन सा है? ब्रांच ऑफिस। लेकिन ये क्या बोल रहा है, ये सब ऑफिस का बड़ा भाई होता है ब्रांच ऑफिस, तो ये गलत हो जाएगा भाई, छोटा होता है, निम्न स्थिति का होता है। It is in direct account with the head और sub office with which is termed its account office. उसके बाद ये प्रधान या फिर उप कार्यालय के सीधे खाते में होता है, मतलब इसका जो अकाउंट ऑफिस होता है वो हेड ऑफिस या सब ऑफिस भी हो सकता है। तो उसके बाद तीसरा बोला गया its monetary transactions are incorporated in the accounts of account office. इसके मौद्रिक लेन देन जो भी होंगे उसको खाता कार्यालय के खातों में शामिल किया जाता है, ये भी सही है। Officer in charge of a branch office is designated as branch post master. शाखा डाकघर के प्रभारी अधिकारी को शाखा, अ, क्या कहा जाता है, ब्रांच पोस्ट मास्टर, शाखा पोस्ट मास्टर कहा जाता है, ये भी सही है। हमें क्या बताना है, इनकरेक्ट कौन सा है, इनकरेक्ट क्या आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा, ये आपके निचले स्तर का होता है ना कि उच्च स्तर का होता है। और transcription centre is a cell established in, transcription या लिप्यंतरण केंद्र जिसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है सबसे पहले पता होना चाहिए। तो जो भी लोकल लैंग्वेज में लिखे गए पते को, ठीक है, किसी भी आर्टिकल के ऊपर अगर लोकल लैंग्वेज में पता लिखा हो, उसको जब इंग्लिश में ट्रांसक्रिप्ट करेगा ना जो, उसको कहा जाएगा ट्रांसक्रिप्शन सेंटर। और ये कहाँ पे होता है, छंटाई कार्यालय में होता है। तो यहाँ पे नाइनटीन की सी ऑप्शन क्या आ जाएगी, बी आ जाएगी। छंटाई कार्यालय में क्यों होता है, क्योंकि भाई आर्टिकल अगर लोकल लैंग्वेज के ऊपर लिखा हुआ है तो छंटाई कार्यालय वालों को सबसे पहले प्रॉब्लम होगी, उसको पता कैसे चलेगा कौन सी भाषा में या क्या लिखा हुआ है, क्योंकि अब हर एक स्टेट की लैंग्वेज हमें आती नहीं है, तो इंग्लिश तो मोस्टली सभी को आती है, तो इसलिए इसमें इंग्लिश में ट्रांसक्रिप्ट करने वाले जो भी आपके होते हैं सेल, उनको क्या कहा जाता है, ट्रांसक्रिप्शन सेंटर। और कहाँ पे होते हैं, सोर्टिंग ऑफिस, छंटाई कार्यालय में। मेल ऑफिस आर, मेल कार्यालय कैसे कार्यालय होते हैं। अब डाकघर में, आपके डाकघर तो छोड़िए, अब क्या है दूसरा रेलवे डाक सेवा की बात करते हैं। दो तरह के कार्यालय होते हैं, एक ट्रैवलिंग, दूसरे होते हैं स्टेशनरी। जो मेल ऑफिस है, हेड रिकॉर्ड ऑफिस है, रिकॉर्ड ऑफिस है, ये क्या होते हैं आपके रेलवे डाक सेवा के स्थिर कार्यालय होते हैं। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। और ट्रांजिट ऑफिस है, ऐसे जो भी कार्यालय दूसरे होते हैं वो किसमें आते हैं, ट्रैवलिंग ऑफिस। तो ट्रैवलिंग ऑफिस कौन से हैं, दूसरे आपके स्टेशनरी ऑफिस कौन से हैं, ये अच्छे से कर लेने हैं, पूछे जाते हैं। Which among the following is incorrect for press sorting office. Press sorting office के लिए निम्न में से कौन सा असत्य है। सबसे पहले यहाँ पे बोला गया press sorting office is situated on the premises of the newspaper. Newspaper जहाँ पे छपता है उसी के प्रांगण में प्रेस सॉर्टिंग ऑफिस होता है, बिल्कुल सही है। The entire expenditure towards wages for the establishment is borne by the department. भाई ये गलत है, स्थापना के लिए जो मजदूरी का पूरा खर्चा होगा ना वो भाई ये न्यूज़पेपर वाले देंगे, ना कि डिपार्टमेंट देगा। तो ये तो हो गया इनकरेक्ट। अगली ऑप्शंस भी देख लेते हैं। Newspaper also provides required stationery for working of sorting office. छंटाई कार्यालय के काम के लिए ये जो भी सामग्री है उनको प्रदान करते हैं, ये भी सही है भाई, जो भी खर्चा होगा यही देंगे। Works to suit the dispatching of the closes direct letter bags to the post office और सॉर्टिंग ऑफिस। और एक दूसरा क्या कहते हैं, डाकघर और छंटाई कार्यालय के लिए सीधे डाक थैले या लेटर बैग जो है, पत्र बैग जो है बंद करते हैं, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, इसका सही आंसर आपके पास आ जाएगा बी, स्थापना के लिए मजदूरी का पूरा खर्चा डाक विभाग नहीं करेगा, कौन करेगा, समाचार पत्र न्यूज़पेपर का प्रकाशक करेगा। Which section of postal directorate is work as central bag office. केंद्रीय बैग कार्यालय के रूप में डाक निदेशालय का कौन सा अनुभाग काम करता है, D section. D section of postal directorate is called as central bag office. सही आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा।
Labelled bundle are of the classes, label किए गए बंडल कितने प्रकार के होते हैं? लेबल बंडल आपके दो प्रकार के होते हैं, स्टेशन और सोर्टिंग। तो यहाँ पे सी आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? सी आ जाएगा। और मेल बैग तीन प्रकार के होते हैं भाई, कई बार यही कंफ्यूज हो जाते हैं, सोर्टिंग बंडल पूछा है, लेबल बंडल पूछा है, आप वहाँ पे भी वो बैग वाला करके आ जाएंगे, मेल बैग वाला, और थोड़ा कंफ्यूज नहीं होना है, तभी दिमाग में ये सोच लेना भाई ये आपके लेबल बंडल की बात कर रहे हैं, स्टेशन हो गया एक बंडल, दूसरा सोर्टिंग हो गया, कंबाइंड बंडल थोड़ी होता है, कंबाइंड मेल बैग होता है ना। तो उस तरह से याद करके आंसर देने, ऐसे नहीं दे देने, क्योंकि आते हुए क्वेश्चन भी गलत हो जाते हैं, फिर आप पीछे चले जाते हैं। My stamp was first introduced in India during the World Philatelic Exhibition. My stamp को भारत में किस विश्व डाक टिकट प्रदर्शनी के दौरान पहली बार पेश किया गया था? इंडिपेंडेक्स 2011 के दौरान, ठीक है जी। तो यहाँ पे सही आंसर क्या आ जाएगा? 24 का सही आंसर आ जाएगा आपके पास C. Cash on delivery facilities available which provides collection of amount up to how much at the time of delivery of consignments. Cash on delivery सुविधा जो होती है इसमें खेप के वितरण के समय अधिकतम कितनी राशि का संग्रह ये प्रदान करते हैं। वीपी आर्टिकल और कैश ऑन डिलीवरी में क्या फ़र्क है? वीपी को आप कितने तक भेज सकते हैं? पाँच हज़ार तक, और वहीं पे आपकी कैश ऑन डिलीवरी को आप पचास हज़ार रुपये तक भेज सकते हैं। मतलब आपने जो सामान भेजा उसके लिए एड्रेस से पचास हज़ार रुपये तक का संग्रह किया जा सकता है। सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? बी आ जाएगा। The entire country has been divided into postal circles. पूरे देश को कितने postal सर्कल्स में बांटा गया? टोटल कितने? 23 सर्कल्स में बांटा गया है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? डी आ जाएगा। Value payable articles and money orders will not be book to the address of. मूल्य देय वस्तुएं और मनी ऑर्डर किसके पते पर बुक नहीं किए जाएंगे? तो वही किसके पते पर? आर्मी पोस्ट ऑफिस के पते पर इनको बुक नहीं किया जा सकता है। बी ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, registered newspapers and packets of registered newspapers are accepted on Sunday and post office holidays without payment of any late fee in. पंजीकृत समाचार पत्र और पंजीकृत समाचार पत्रों के पैकेट रविवार और पीओ छुट्टियों के दिन बिना किसी विलंब शुल्क के कहाँ पर स्वीकार किए जाते हैं? प्रेस सॉर्टिंग ऑफिस, ठीक है जी, आपका प्रेस सॉर्टिंग ऑफिस हो गया। दूसरा रेलवे डाक सेवा के जो कार्यालय होते हैं। तीसरा नाइट पोस्ट ऑफिस, इन तीनों में क्या जाएगा? हेड पोस्ट ऑफिस नहीं आएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? डी हो जाएगा, both and C, press sorting office, RMS office and रात्रिकालीन डाकघर, इन तीनों जगहों पे रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर्स और उनके पैकेट्स को बिना किसी विलंब शुल्क के रविवार और पोस्ट ऑफिस हॉलीडेज वाले दिन भी स्वीकार किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोला गया है। Overseas orders are executed at the Indian Philately Bureau. किस फिलैटली ब्यूरो में विदेशी ऑर्डर्स का निष्पादन किया जाता है? जो फिलैटली के विदेशी ऑर्डर होंगे उनको कहाँ पे निष्पादित किया जाएगा? Bombay GPO, Bombay general post office में किया जाता है। सी ऑप्शन से आ जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, stamps should be affixed to which corner of address side. डाक टिकट पता पक्ष के किस कोने में चिपकाया जाना चाहिए? तो डाक टिकट जो होते हैं पता पक्ष के दाहिने हाथ के ऊपरी कोने में चिपकाए जाने चाहिए। थर्टीएथ की सी ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास? बी आ जाएगी। अब इसको आप अगर डायग्राम से समझेंगे कभी भूलेगा नहीं भाई, कभी हो ही नहीं सकता आपको भूल जाए। तो ये हो गया आपका एक लेटर, ये मैंने एक लाइन खींच दी।
ये आ गया अपर पोर्शन, ये आ गया आपका लोअर पोर्शन, ठीक है जी। ये आ गई राइट हैंड साइड, ये आ गई आपकी लेफ्ट हैंड साइड। अब अपर लेफ्ट लोअर लेफ्ट ये खुद कर लेना, समझने वाली बात समझ लो। सबसे पहले जो एड्रेसी का एड्रेस लिखा जाएगा लोअर पोर्शन में राइट हैंड साइड में लिखा जाएगा। लोअर पोर्शन कौन सा हो गया, नीचे वाला, और राइट हैंड का साइड कौन सी हो गई, ये हो गई। और कैसे लिखा जाएगा, parallel to the length of the cover, जो कवर की लंबाई है उसके पैरेलल में लिखा जाएगा, मतलब इस साइड में लिखा जाएगा। ये आ गया एड्रेसी का एड्रेस, तो ये वाली यहाँ पे हो गई। चार भागों में मैंने इसको बांट दिए, ठीक है। ये चार भाग आप कर लेना, ये अपर हाफ, ये लोअर हाफ, ये कर लेना। अब दूसरा जो डाक टिकट वगैरह चिपकाए जाएंगे वो इस, ठीक है जी, इस साइड में चिपकाए जाएंगे। जिस साइड में एड्रेसी का पता लिखा है उसी साइड में आपको राइट हैंड टॉप कॉर्नर के ऊपर, बॉटम कॉर्नर में एड्रेसी का एड्रेस और टॉप कॉर्नर में आपके किसका क्या आ जाएगा, जो डाक टिकट लगाए जाएंगे वो आ जाएंगे। अब ये वाली साइड बच गई, ये वाली साइड कहाँ से आ जाएगी, ये किसके लिए आ जाएगी, सेंडर के एड्रेस के लिए आ जाएगी। यहाँ पे सेंडर का एड्रेस लिखा जाएगा, कौन सा कोना, लेफ्ट हैंड लोअर कॉर्नर, ठीक है, लोअर लेफ्ट हैंड कॉर्नर में आ जाएगी। तो इस तरह से लिखा जाएगा। अब भाई ये भूल नहीं सकता, अगर आप एक डायग्राम इसको अच्छे से एक बार बना के समझ लेंगे। डिपार्टमेंट वाले क्वेश्चन यहाँ पे खत्म हो जाते हैं। अब चलते हैं जीके के क्वेश्चंस की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the Idukki hydro electric power plant is on river. तो इडुक्की जो है, ठीक है, नाम नूम देख लेना भाई, थोड़ा इधर उधर हो जाए तो लेकिन समझ लेना क्या है, कहाँ पे है। तो जल विद्युत परियोजना किस नदी में है, तो ये पेरियर नदी में है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। Which island is located in the Bay of Bengal? Bengal की खाड़ी में कौन सा द्वीप समूह स्थित है? अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड स्थित है। यहाँ पे सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ए आ जाएगा। Which river is known as sorrow of Bihar? Bihar का शोक किस नदी को कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। फोर्टी थर्ड की सी ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी, बी आ जाएगी। The first backward class commission was appointed in 1953 under the chairman प्रथम पिछड़ा वर्ग आंदोलन आयोग 1953 में किस अध्यक्ष के अधीन नियुक्त किया गया था? तो काका कालेलकर। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। How many times the preamble to the constitution of India been amended? Bharat के संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किया गया? ओनली एक बार किया गया, ओनली वंस। डी ऑप्शन से आ जाएगी। Who was the first Indian woman to win Man Booker Prize? Man Booker Prize या पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? अरुंधति रॉय थी। सी ऑप्शन आपकी सी आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, Who is known as the father of Indian missile technology? भारतीय मिसाइल प्रौद्योगिकी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम को जाना जाता है। बी ऑप्शन से आ जाएगी। कंसिडर दी फॉलोइंग पेज, इसका सही आंसर आपके पास आएगा ए, सूरजकुंड हरियाणा में। बाकी ये दोनों भी देख लेना कहाँ पे है, हेमिस गोम्पा और अम्बुसबासी, तो कहाँ पे ये भी चेक कर लेना। कई बार यही क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं लेकिन थोड़े से चेंज करके पूछे जाते हैं, तो ये भी पूछे जा सकते हैं। At which of the following session of Congress the resolution of Puran Swaraj was passed Congress के निम्न में से किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था? तो कौन सा आपका ये सेशन था? लाहौर सेशन था। सी ऑप्शन यहाँ पे से आ जाएगी। और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, who is the writer of famous book Eternal India? Eternal India प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपके पास डी, इंदिरा गांधी के द्वारा लिखी गई है। तो ये था आपके पास राजस्थान का पोस्ट, सॉरी mts का 2021 का क्वेश्चन पेपर। किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगाओ कमेंट सेक्शन में आप जरूर उस चीज़ के बारे में बता सकते हैं। रेगुलर क्लासेस के लिए भी आप जुड़ना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए नंबर पे मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मैथ और जीके के लिए आपको अलग से चैनल्स के लिंक मिल जाएंगे। अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो वहाँ से ज़रूर आप जाके कर सकते हैं। Thank you.